तो नमस्कार दोस्तों, मैं उमाशंकर, आप देख रहे हैं US TECH चैनल। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक ये battery connector है और दोस्तों ये battery connector हम ये jio f320b phone में इंस्टॉल करने वाले हैं, यानी कि इससे jio f320b में लगाने वाले हैं। तो उसको लगाने से पहले हम इसमें पेस्ट लगा लेंगे। तो देख सकते हैं आप कि हम पेस्ट यूज कर रहे हैं और ये पेस्ट यूज करने के बाद इस battery connector को इजीली इसमें <clears throat> लगा देते हैं। तो ये हमने यहाँ पर रख दिया है और रखने के बाद ऊपर से अच्छे से सेट कर लेंगे कि हिले डोले ना, और इसको पकड़ के इस तरीके से बस आपको कुछ भी नहीं करना है, अच्छे से इसको बिठा के पहले और इसकी पीछे से आप देख सकते हैं पीछे से आयरन की सोल्डिंग आयरन से आपको सोल्डिंग कर लेनी है पीछे से पहले। तो पीछे तीन पॉइंट हैं तो तीनों को आप सोल्डिंग कर लीजिए अच्छे से, कोई भी लूजिंग ना रहे। तो देख सकते हैं दोस्तों कि इस तरीके से हमने इसमें पीछे तो तीनों में सोल्डिंग कर ली है और बचा आगे, तो आगे भी सोल्डिंग करना ज़रूरी है दोस्तों, नहीं तो ये निकल जाएगा। तो उसके लिए थोड़ा सा सोल्डर और, और लेना पड़ेगा और आगे यहाँ पे सोल्डिंग इसकी कर देते हैं। तो देखिए इस तरीके से, इसी तरीके से हमारा जो है battery connector लग रहा है। तो आप भी इस तरीके से लगा सकते हैं। पहले आपको अच्छे से पहले battery connector को निकालना है और निकालने के बाद इसी तरीके से, इस तरीके से आप battery connector को अपने फ़ोन में लगा सकते हैं। दोस्तों ये jio f320b है और कोई भी फ़ोन हो, battery connector लगाने की प्रक्रिया दोस्तों यही होती है। तो देखिए हमने लगा दिया है और अभी इसको हिला डुला के भी देख सकते हैं, देख सकते हैं बिल्कुल प्रॉपर लग चुका है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और अभी battery connector को लगाने के बाद अभी मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि रीडिंग शो करने लगा है कि नहीं। तो अच्छे से पहले रख लिया है और इसके बाद अभी रीडिंग देखिए आप, तो देख सकते हैं कि 805 ये ठीक है, यहाँ पे बीप की वॉइस मिल रही है। तो हमारा battery connector जो है लग चुका है प्रॉपर तरीके से। और अभी मोबाइल को चालू करके भी देख लेते हैं कि क्या फ़ोन हमारा चालू होता है कि नहीं। तो दोस्तों अगर फ़ोन चालू होता है तो वीडियो को लाइक करते हुए, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बगल में लगी घंटी को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों देख सकते हैं मोबाइल को चालू कर लिया है और इस तरीके से आप battery connector अपने मोबाइल का चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों बस यही सब कुछ था आज की इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।